इस गुष्मृ बॉक्स जिसको हम भू सकते हैं प्रयोग के लिएूज़ करने के डबा अच्छेत्र चंपरेकों में चाता यह जो वाइट डॉट दिख रही है इसको हम उत्रे धुरूव या नॉर्थ पॉल बोलते हैं जो दूसरे साथ जिस तरफ कोई भी बिन दुनिया उसे हम सौथ पॉल बोलते हैं तो इसको मैं इस बॉक्स के अंदर रखोंगा इसको मैंने इस बॉक्स के अंदर रख दिया है तो आप साइड से सकते हैं कि उपर की तरफ उत्रे दुरूव है और नीचे की तरफ डख्षन दुरूगा अब इसमें मैं लोहो चूरन डालूँगा और लोहो चूरन डालने से देखेगा कैसे चुम के छे तफल बनता है तो आप देख सकते हैं कितना बड़ी है चित्र बन गया है कि जो ध्रूवस होते हैं इन ध्रूवों पर बहुत ज़्यादा तीवरता होती है क्या पर देखेगे कि एक जैसे ध्रूव पास पास होते हैं और आप यह देखेए ने में दो चूंब के रखे इस प्रकार से कि इसका उत्री ध्रूव और इसका उत्री ध्रूव दोनौ अत्री द्रव एक ही तरफ है अब हम देखते हैं कि इसकी चुम्किय रेखा है किस प्रकार होंगी जी देखिए मैं लोजबन डाल दिया इसके बाद मैंने इसको हिला दिया हिलाने के बाद आप जहां देखिए कि जो चुम्क की ध्रूब है यह आपसे बिलकुल भी नहीं जुड़े हैं और उपर देखिए नहीं जुड़े हैं कि उत्री धरूब और दक्षणी धरूब दोनों अलग अलग है अब हम देखते हैं कि एक तरफ दक्षण और उत्री एक साथ तक से तब क्या होता है अब मैंने चुमबक को इस प्रकार से रख हैं देखिए एक तरफ उत्तर, एक तरफ दक्षन, दोनों धरो आमने सामने हैं अब हम इस पर लहोचुन डा रहें हैं और देखते हैं कि यह लहोचुन कस प्रकार से चुमकि छोतर फाल को दर सबता हैं यह मेरे हाद चुलो चुन में डाल रहा हूँ तो यह देखिए यह हमारा चुम के छेतरफल है इसको हिलाने के बाद भी यह अलग अलग नहीं होगी इससे यह पचलता है कि उत्रु ध्रिव और दक्षण ध्रु मेरे चुम के रहां चुड़ती है और ध्रु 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 एक साथ अत्रु के रहा है विप्री दिशा में चाती है धन्यवाद आशा है आपको ये प्रयोग पतंदाया होगा तो ये देखिए और आगे और भी शेर खेजिए थेंक्स फर वाचिंग मा यूट्यूब चैनल प्रभात्सर पड़ाकडा